बिल्कुल आज इंदिरा गांधी नहर पे वन और अभ्यारण्यों पे आ, मांगों पे चर्चा हुई है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं सीमांत के उस क्षेत्र से आता हूं जहां पर इंदिरा गांधी नहर की कल्पना जहां के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में की गई। उन्नीस सौ सत्तावन में जब इंदिरा गांधी नहर सिंचाई परियोजना की कल्पना की गई थी तब ये सोचा गया था कि देश के आखिरी हिस्से तक हम पानी पहुंचाएंगे। उन्नीस सौ अस्सी में jaisalmer के मोहनगढ़ में पानी आया और उन्नीस सौ अस्सी से लेके आज तक चौवालीस साल तक मेरा क्षेत्र नहर के इंतजार में आस लगाए बैठा है। प्रदेश की सरकार से मैं आप सभी के माध्यम से निवेदन करूंगा कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना का जो एक्सटेंशन रुका हुआ है आप जल्दी से जल्दी करवाएं ताकि सीमांत के उन लोगों को पानी मिल सके। आपको बताना चाहूंगा कि jaisalmer के गुंजनगढ़ गांव के बाद में इसका एक्सटेंशन नहीं हुआ और सीमांत के उन लोगों की जो आजीविका है वो पशुपालन पे है। अगर वहां तक पानी पहुंचेगा तो वहां पे खेत खलिहान भी होंगे, किसानों की आय भी बढ़ेगी और वो जो नहर है उसका एक्सटेंशन रुकने का जो मुख्य कारण है वो मुख्य कारण डीएनपी है, डेजर्ट नेशनल पार्क। आपको बताना चाहूंगा कि उन्नीस सौ अस्सी में एक नोटिफिकेशन आया और उस नोटिफिकेशन के बाद में डीएनपी क्षेत्र को नोटिफाई किया गया। डीएनपी क्षेत्र के अंदर लगभग इकतीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है और जिसका उन्नीस सौ बासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र jaisalmer का और बारह सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र barmer का है। एक सौ पिचासी राजस्व गांव इसके अंदर है। आप विश्वास मानेंगे कि उन्नीस सौ अस्सी के बाद में ना आबादी भूमि बढ़ी, ना किसी तरीके का नया डेवलपमेंट हुआ। आज क्योंकि वन एवं अभ्यारण्य की भी बात हो रही है, मैंने आज सरकार से निवेदन भी किया है, मंत्री जी से भी निवेदन किया कि उस क्षेत्र में उन एक सौ पिचासी राजस्व गांवों में मूलभूत सुविधा पहुंचाने का काम हम लोगों को करना चाहिए। आप विश्वास मानेंगे कि अभी तक वहां के किसानों को किसी भी तरीके का केसीसी या ऋण उठाने की कोई सुविधा नहीं दी गई है। वो ऋण नहीं उठा सकते, वो कोई लोन नहीं ले सकते, वो बेच नहीं सकते, वो किसी भी जमीन को हस्तांतरित नहीं कर सकते। कई सारी ऐसी समस्याएं आगे आ रही है। तो इन सब तमाम चीजों को मैंने आज माननीय मंत्री जी के सामने और प्रदेश की सरकार के सामने रखा है। साथ ही साथ मोबाइल टावर, आप देखेंगे कि साहब एक दिन के लिए अगर मोबाइल टावर या कोई रेंज या कोई आ, जब परीक्षा होती है तो एक दिन के लिए जब मोबाइल टावर को ब्लॉक किया जाता है, इंटरनेट को बंद किया जाता है, तो हमारे युवा भाई खाना पीना छोड़ देते हैं। उस स्थिति में आप सोचिए, आप विचार कीजिए, आप कल्पना कीजिए कि साहब उन लोगों के क्या हाल होंगे जिनके पास अभी तक मोबाइल नेटवर्क नहीं पहुंचा।
लाइट की हम बात करें तो अभी सब हाहाकार मचा रहे हैं कि साहब साहब हर जगह कटौती हो रही है। मैं मानता हूं साहब की कटौती हो रही है, पर आप देखें कि साहब उनके क्या हाल होंगे जो पिचहत्तर साल से बिजली का इंतजार कर रहे हैं। हम पानी की बात करते हैं कि साहब एक दिन अगर शहर में पानी का, पानी की सप्लाई ना हो तो लोग सड़कों पे आ जाते हैं। आप विचार करो, जहां तक आजादी के बाद तक जहां पर अभी तक पानी नहीं पहुंचा है उनके क्या हाल हो। वाकई स्थिति बहुत ही ज्यादा ज्यादा भयानक है। मैं कहना चाहूंगा मंत्री जी से भी, मैंने मंत्री जी से भी निवेदन भी किया कि एक बार आप आए और उस क्षेत्र को देखें। आप देखेंगे कि भारतमाला जैसा प्रोजेक्ट वहां पे जाके रुक गया। नर्मदा और इंदिरा गांधी नहर परियोजना का जो मिलाने का एक जो सपना था वो मुझे लगता है कि सपना ही रह जाएगा। अगर हमने मजबूत इच्छा शक्ति के साथ काम नहीं किया तो परिवर्तन नहीं आ पाएगा। सब बड़ी भयानक स्थिति है उस क्षेत्र की। अगर कोई प्रसव समय में कोई हॉस्पिटल तक जाना भी चाहे तो दूर दराज तक कोई हॉस्पिटल नहीं है और रोडें भी नहीं। कई बार जच्चा और बच्चा दोनों दोनों की मृत्यु हो जाती है। वाकई स्थितियां बहुत खराब है। मैं आपको निवेदन करना चाहूंगा, आपके चैनल के माध्यम से मैं उन गांवों का नाम लेना चाहूंगा जिन गांवों का नाम इस राजधानी में आज तक किसी ने नहीं लिया। गडरा रोड की, गडरा रोड आपको बता दूं कि सीमांत की आखिरी पंचायत समिति है और गडरा रोड से एक किलोमीटर बाद इंटरनेशनल बॉर्डर शुरू हो जाता है। उस गडरा रोड के बोई, लोडड़ी, समंद का पार, हाफिया, फांगली, चंदनिया, बनियाली, चौथियाली, खड़ीन, सेला, धिंगाणी बस्ती, बच्चिया, पूंजराज का पार, सरगवाड़ा, द्राबा, ढगारी, मठरानी, पीपरली, पते का पार, गप्पण, डाबड़, सांकली, हाफिया, कुबड़िया, रावतसर, सालम सिंह बस्ती, दुठोड़, ये तमाम कई सारे ऐसे गांव, एक सौ पिचासी गांव है जहां पे अभी तक मूलभूत सुविधा नहीं पहुंची। हम बंद एसी के कमरे में सब तरीके की बातें कर लेते हैं, पर जरूरत है उन क्षेत्र को आगे तक ले जाने की। बिजली नहीं पहुंची, पेयजल नहीं है, आबादी भूमि नहीं है, किसी भी तरीके की कोई सुविधा नहीं पहुंची। तो वन एवं पर्यावरण की मांगों पे सबसे बड़ी मांग मुझे लगता है हमारी है। और इंदिरा गांधी नहर सिंचाई परियोजना की बात हो रही थी, तो इंदिरा गांधी सिंचाई परियोजना एक्सटेंशन होना चाहिए और सीमांत के आखिरी गांव तक पानी पहुंचना चाहिए। आपके माध्यम से पुनः मैं मंत्री जी से निवेदन भी करूंगा कि एक बार आप बहुत संवेदनशील है, एक बार आप उस क्षेत्र का जायजा लें और निश्चित रूप से हम सब मिलकर सामूहिक प्रयास के साथ में एक बदलाव लाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।